जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आर विशाल और आप जानते हैं कि मैं आपके लिए एसएससी जीडी को लेकर के लगातार ऑथेंटिक न्यूज़ के माध्यम से आपसे जुड़ता रहता हूं। जैसा अभी हमने मेरिट आउट के लिए पिछले मेरिट के आधार पर एक संभावित मेरिट बताई थी और चार घंटे में आपने इतना ज़्यादा प्यार दिया कि मैं अपने आप को रोक नहीं पाया। मुझे लगा फिर से मैं आपके बीच में आ जाऊं और इस बार तो मैं आपके लिए अब एकदम से फाइनल वर्दी वाली बात करने वाला हूँ। का क्या मुद्दा लेकर मैं आया हूँ आखिरकार आपके बीच में। एसएससी जीडी वाले जो विद्यार्थी अभी एग्ज़ाम चल रहा है, सात मार्च तक आप लड़ते रहेंगे। कुछ हमारे भाई इस समय रिलैक्स भी हो गए हैं, बसंत वाले मौसम में को एंजॉय कर रहे हैं और कुछ हमारे भाई अभी भी उनकी धड़कन बढ़ी हुई है और एग्ज़ाम सेंटर पर डे जा ही रहे हैं। तो देखिए एसएससी जीडी के एग्ज़ाम में एसएससी जीडी 2023-24 की बात कर दूं अगर मैं, 23, 23 और 24, तो इसमें आज आज आपके लिए मैं क्या लेकर आ गया हूं दोस्तों। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि आखिरकार पीएसटी पीईटी ये इसकी तैयारी कैसे करें। ये तो आप कर रहे होंगे, लेकिन आखिर ये होने कब वाला है। जैसे सात मार्च को एग्ज़ाम कंप्लीट हो जा रहा है तो क्या हमें खूब टाइम मिलेगा? क्या फिजिकल और मेडिकल एक साथ हो जाएगा? तो पहले एक चीज़ के लिए आपको आगाह कर दूं कि आप किसी भी फेक न्यूज़ से बिल्कुल बचें। आप देख रहे हैं कि गूगल मतलब कि सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर 70 परसेंट से ज़्यादा बड़ी वेदना होती इस बात को देख करके कि कैसे कोई आदमी अपने जिसको जो अपने आप को टीचर मानता है, इसके बावजूद भी अपने विद्यार्थियों को डिस्गाइज कर लेता है, कैसे उसकी अंतरात्मा इस बात की गवाही देती है। एसएससी को पिछले चौदह सालों से मैं लगातार ऑब्जर्व कर रहा हूँ। हर एक एग्ज़ाम की मुझसे आप मेरिट के बारे में डिस्कस कर सकते हैं, कितनी पोस्ट थी, कितनी भर्ती थी, कितने पर ख़त्म हुई। तो मेरे भाई एसएससी में कभी ऐसा नहीं होने वाला है। पहली बात कि आपका फिजिकल और मेडिकल एक साथ हो जाए, इस बात के लिए मैं आपको क्लियर कर दूं। अब देखिए ये पीएसटी पीएसटी वो मुद्दा, अच्छा हाँ, जैसे सात मार्च को एक बात समझ लो आप, सात मार्च को आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो जा रहा है। फिर इसके बाद क्या होगा सर? फिर इसके बाद मेरे भाई आपको लगभग पंद्रह दिन मिलने वाला है। पंद्रह दिन में कमीशन सारे सेट को मिला करके आपको एक आंसर की दे देगा। उस आंसर की से फिर आपसे प्रत्यावेदन भी मांग लेगा कि अगर भाई आपको किसी क्वेश्चन पे कोई डाउट है, आपने मिला लिया, तो आप उसके लिए आवेदन मतलब प्रत्यावेदन दे दें, आपका प्रत्यावेदन ऑथेंटिक रहेगा तो ज़रूर उस क्वेश्चन को हटा लिया जाता है अगर कोई क्वेश्चन गलत है या ऑप्शन गलत हो गया तो। तो कुल मिला के सात मार्च के बाद पंद्रह दिन का टाइम मिल रहा है, मतलब पच्चीस मार्च तक मुझे लगता है कि एटलीस्ट आपके पास आंसर की वाला पूरा झाम कंप्लीट हो जाएगा। अब ये फाइनली आप मार्च के एंड में पहुंच चुके हैं, अब ये होली का भी समय आ चुका है। अब भैया कब होने वाला है पी, अच्छा पीएसटी क्या है भाई? पीएसटी तो आप आप जान ही रहे हैं कि आपकी लंबाई 170 से ऊपर है, जनरल में 100, सारी क्राइटेरिया हमने आपको बता रखी है। अब आ गया आपका पीईटी, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट।
इस, ये आखिर इसका डेट कब आने वाला है? तो मैंने आपसे कहा कि पिछले 14-15 सालों से इस कमीशन पर मेरी बड़ी मतलब कि बड़ी तीखी दृष्टि है और साथ ही साथ मेरे बहुत से बच्चे भी कमीशन में हैं। और मैं अपने बारे में क्या ही बताऊं कि मैं कमीशन से किस प्रकार से ताल्लुकात रखता हूं, मेरा क्या रिश्ता इस कमीशन के साथ है। तो भाई जो मीटिंग वीटिंग के बाद मामला फाइनल है, या आप मान के चलिए कि 15 से 20 अप्रैल, 15 से 20 अप्रैल में आपका फिजिकल होने जा रहा है। ये ऑथेंटिक न्यूज़ मैं आपके बीच में लेकर आया हूं। 15 से 20 अप्रैल में आपका ये मान के चलिए कि पीएसटी, पीईटी होने जा रहा है। अच्छा, कितने लोगों को बुलाया जाएगा सर? तो मेरे भाई एक बात और समझ लो, वैकेंसी छब्बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, मैंने कल के वीडियो में भी आपको बता दिया था कि पच्चीस छब्बीस हज़ार ये अगर कह रहे हैं, छब्बीस हज़ार का अगर नोटिफिकेशन है, मैं छब्बीस कर दे रहा हूँ केवल, तो ये मान के चलो आप कि ये चालीस से बयालीस हज़ार वैकेंसी, आप इस बात को लेकर के मुझसे बात कर लेना मेरे भाई, कॉल करके, जब भी ये वैकेंसी फाइनल होगी। छब्बीस हज़ार नहीं है ये, चलो मैं छब्बीस को फ़र्ज़ कर रहा हूँ कि छब्बीस ही है, पच्चीस ही है अगर, तो इसको आठ से गुणा कर दो तो दो लाख, दो लाख लड़के बुलाए जा रहे हैं। अगर मान लो ये चालीस, मेरी बात सही निकल जाए भगवान करें, तो चालीस को पहले आठ से गुणा कर दो, मतलब तीन लाख बीस हजार लड़के फाइनली यहाँ पे पास हो रहे हैं पीटी में। अब एक प्रश्न ये भी उठा कि सर कि हम कब, मतलब कैसे माने कि हमें फिजिकल देने जाना है कि नहीं जाना है। ये वाली बात हमने कल आपको बहुत तफसीर से समझा दी थी। एक बार मैं फिर से इस चीज़ को पॉइंट आउट कर दे रहा हूँ। देखिए, हमने स्टेट वाइज सारे अट्ठाईस स्टेट को, जैसे यहाँ पे छत्तीसगढ़ को मैं इसमें नहीं रखूँगा, कल भी मैंने आपसे बताया था कि छत्तीसगढ़ की मेरिट इतनी हाई नहीं रहती जितना यूपी, बिहार और मतलब कि वो राजस्थान हरियाणा की है। छत्तीसगढ़ गलती से मान लो यहाँ पे आ गया, तो अगर आप यूपी, एमपी, बिहार, यूके मतलब राजस्थान हरियाणा से बिलोंग करते हैं तो पैंसठ क्वेश्चन अगर आपका एटलीस्ट हो रहा है काट पीट करके, तो बिल्कुल भी एक भी दिन आपके पास आराम करने का समय नहीं है और अपना एक भी दिन वेस्ट नहीं कर सकते। आप जम करके फिजिकल में लग जाओ, पक्का आपको वर्दी पहनना है। ऐसे अगर आप हरियाणा, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, गुजरात के हैं तो मेरे भाई आपका पचपन क्वेश्चन, पचपन क्वेश्चन कम से कम अगर सही है, काट पीट के मैं बोल रहा हूँ, तो फिर आप यहाँ भी लग जाओ। सेम थिंग जम्मू कश्मीर, आपका you, यूनियन टेरिटरीज एंड छत्तीसगढ़ को मैं यही रखता हूँ भाई, सौ नंबर से ज़्यादा मेरिट आज तक छत्तीसगढ़ की गई नहीं है, एक सौ दो, एक सौ तीन, मतलब पचास क्वेश्चन अगर आपका पैंतालीस से पचास है तो आप यहाँ पर आ जाओ। मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि ये चीज़ें मैं आपके लिए बता चुका हूँ, फिर से एक बार क्लियर कर दे रहा हूँ। अगर इस क्राइटेरिया में अपने आप को आप पा रहे हैं तो ये एकदम ज़बरदस्त मेहनत करना स्टार्ट कर दीजिए। फाइनली कितने लोगों का, कितने लोगों का सर फाइनली मेडिकल होगा? तो देखो, अगर मेडिकल ये मान लो कि छब्बीस हज़ार पोस्ट ही रही मान लो, तो बावन हज़ार लोगों का मेडिकल होगा मेरे भाई। कितने लोगों का मेडिकल होगा? बावन हज़ार लोगों का। और अगर चालीस हज़ार की पोस्ट रही तो अस्सी हज़ार लोगों का मेडिकल होगा। फिजिकल का मैंने बता दिया तीन लाख बीस हज़ार या आठ से गुणा कर लो दो लाख से ऊपर जा रहा है ये।
तो कुल मिला जुला करके मैं आपके बीच इसलिए आया था कि आपके पास कि सात मार्च को आपका एग्जाम कंप्लीट हो रहा है मेरे भाई, सात मार्च का एग्जाम कंप्लीट हो गया, मतलब पच्चीस मार्च तक, पच्चीस मार्च तक आपका आंसर की का झाम खत्म हो जाएगा। साथ ही साथ पंद्रह से बीस अप्रैल के बीच में आपका P S, P S T हो जा रहा है, पी एस टी हो जा रहा है, मतलब पी ई टी हो जा रहा है। इसके बाद ये भी आप मान के चलो भैया कि चुनाव खत्म होते होते, मतलब ये आपका केंद्र सरकार का चुनाव खत्म होते नई सरकार के गठन के साथ आपको वर्दी भी मिलने वाली है। मतलब कुल मिला के लेट से लेट, जहां तक सूचना है कि जो पुरानी आपके पुराने सीनियर साथी ट्रेनिंग कर रहे हैं उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होते ही आपको एक महीने के अंदर आपको बुला लिया जाएगा। It means उनकी ट्रेनिंग खत्म हो रही जा करके जून में, तो अगस्त में फाइनली अगस्त तक आपको फाइनल सिलेक्शन मिल जा रहा है। नई सरकार के गठन के साथ आप भी सरकार में शामिल होने जा रहे हैं और अगस्त में ही अगली वैकेंसी। क्या गजब का चांस है एसएससी जीडी वालों के लिए कि एक तरफ आप इधर, आपके दोनों हाथ में लड्डू है भाई, एक तरफ आप इधर फाइनली वर्दी लेने जा रहे हो, आपका छोटा भाई फिर से अगले साल आप ही के साथ आप ही के ट्रेनिंग सेंटर पे आपसे मिलने वाला है। तो सारी बातें आपको समझ में आ गई। बीच बीच में मैं यूं ही आपके पास बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी के साथ मिलता रहूंगा। तो एक रिक्वेस्ट आपसे ये भी है कि अगर आप सही इंसान हैं तो झूठे न्यूज़ पे विश्वास क्यों कर लेते हो, कैसे कर लेते हैं? हम लोग वो लोग हैं जो वाकई कमीशन से बहुत, अब कैसे बता दें कैसे जुड़े हुए हैं, इस बात को डिस्क्लोज नहीं करना है, लेकिन जुड़े हुए हैं, जो कह देंगे उससे दाएं बाएं कुछ होने वाला नहीं है। तो दोस्तों देखिए, मैंने आपसे क्या बोला कि अभी अगस्त तक ये भाई लोग तो गए, अगली वैकेंसी अगस्त में आ जा रही है, तो देर किस बात का भाई? मतलब आप क्या चाहते हैं? आपको लगता है कि अचानक आप आएंगे और आपका सिलेक्शन हो जाएगा? नहीं, आपको टाइम चाहिए होता है, बड़ा बढ़िया टाइम है आपके पास अगस्त तक। तो बिल्कुल जुड़ जाइए हमसे, अगर आपको ट्रस्ट है तो आप हमसे जुड़ जाओ, ट्रस्ट करना भी पड़ेगा अगर आप सिलेक्शन चाहते हैं तो। आज ही से जुड़ जाइए। जिनका पेपर अगर मैंने आपको मेरिट बताई है, अगर भगवान न करे इससे कुछ दाएं बाएं हो रहा है तो आप आज ही हमसे जुड़ जाइए, चाहे ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन। और जो भी आपके जूनियर साथी दोस्त यार हैं सबको बताइए, क्योंकि अगर सिलेक्शन लेना है तो वास्तव में आपको ऐसा प्लेटफॉर्म चूज करना होगा जिनका पहले से हमेशा से सिलेक्शन देने का एक तरीके का मादा रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही एक, अ, किसी बहुत ज़बरदस्त जानकारी के साथ। जय हिंद दोस्तों।